So hello my dear lovely student, आप सभी का वेलकम है PPI Tutorial के यूट्यूब चैनल पे। और आज से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं आपका डेली लाइफ क्लासेस, जो कि आपका यूट्यूब चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट चलेगा। सो क्लासेस के बारे में आपको टाइम स्केड्यूल और कौन सा सब्जेक्ट किस दिन होगा उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम चैनल का नेम है PPI Tutorial, स्क्रीन पे भी देख सकते हो, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसको भी क्लिक करके आप जा सकते हो। जस्ट आपको PPI Tutorial सर्च करना होगा टेलीग्राम चैनल पर, वहाँ पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सारा आपको क्लास का पीडीएफ, टाइम स्केड्यूल और सही टाइम पे आने पर आपका टेस्ट भी कंडक्ट कराया जाएगा। सो, आज की क्लास में हम लोग वीवीआई क्वेश्चंस करेंगे for paramedical and paramedical matric Bihar के लिए, और अच्छे से हम लोग पूरा डिटेल में करेंगे विथ एक्स्ट्रा डिटेल। और अलग से एक और जानकारी, जो भी बच्चे थ्योरी क्लासेस करना चाहते हैं यानी बेसिक से सारे सब्जेक्ट्स को हाई तक पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमारे पेड कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर आपको सारे शिक्षक देख सकते हो paramedical क्वालिफाइड है, तो सारे एक्सपीरियंस टीचर जो भी आपके paramedical क्वालिफाइड कर चुके हैं उनके द्वारा आपको पढ़ाया जाएगा। और कोर्स का फी आप देख सकते हो अभी बहुत ही कम है, ये जल्दी इंक्रीज कर दिया जाएगा। तो आप अगर इंटरेस्टेड हैं क्लास के बाद तो आप व्हाट्सएप नंबर पर हमें व्हाट्सएप कीजिएगा, आपको फर्दर सारा डिटेल्स दे दिया जाएगा। तो चलिए समय ना गवाते हैं, आज की क्लास को शुरू करते हैं।
आइए अब क्वेश्चन नंबर वन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन में माय डियर स्टूडेंट्स क्या पूछा जा रहा है? सो क्वेश्चन नंबर वन में पूछा जा रहा है कि which of the following will not show mutarotation, यानी which of the following will not show mutarotation. So कौन एक प्रवृत्ति आपका ध्रुवण घूर्णन प्रदर्शित नहीं करता है? तो plus lactose, plus maltose, minus fructose और प्लस सुक्रोज। तो कोई भी क्वेश्चंस करने से पहले हमें कॉन्सेप्ट पता रहना चाहिए कि ये किस चैप्टर से पूछा गया है और कौन से क्लास से। तो ये क्लास ट्वेल्थ का प्रश्न है, क्लास ट्वेल्थ का प्रश्न है, एनसीईआरटी का प्रश्न है, सबके लिए सेम है, पॉलिटेक्निक, paramedical, यूपी, बिहार, झारखंड सबके लिए सही है। और ये चैप्टर किससे है?
बायोमोलिक्यूल्स। किस चैप्टर से है? बायोमोलिक्यूल्स। बायोमोलिक्यूल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो क्वेश्चंस में आपको म्यूटा रोटेशन पूछ रहा है, तो म्यूटा रोटेशन क्या होता है? म्यूटा रोटेशन क्या होता है? हम प्रत्येक क्वेश्चन को हम लोग ऐसे ही डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो म्यूटा रोटेशन क्या होता है? तो ये एक तरह का ऑप्टिकल रोटेशन होता है, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? ऑप्टिकल रोटेशन, ऑप्टिकल रोटेशन होता है, ठीक है। और ऑप्टिकल रोटेशन वही शो करता है जो आपका रिड्यूसिंग शुगर्स होता है। दो तरह के शुगर्स होते हैं, एक रिड्यूसिंग शुगर्स और एक होते हैं आपके non reducing sugars, non reducing sugars,
तो reducing sugar they will show mutarotation and non reducing no, ठीक है। सो रिड्यूसिंग और नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स की बात यहाँ पे हो रही है और ऑप्टिकल रोटेशन, ठीक है। तो ऑप्टिकल रोटेशन इस वजह से होता है जब उसमें फ्री आपका हाइड्रोक्सिल ग्रुप हो, हाइड्रोक्सिल ग्रुप हो, ठीक है, यानी आपका OH ग्रुप। तो रिड्यूसिंग शुगर्स में फ्री रहता है, इसमें फ्री नहीं रहता नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स में। तो सुक्रोज एक तरह का नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स है, यानी इसमें फ्री आपका नहीं रहता हाइड्रोक्सी ग्रुप, हाइड्रोक्सिल ग्रुप। इसमें क्या होता है कि वो ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, आपको जानते हो कि ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड से ये बनता है, तो ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड से ये जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है, between glucose and fructose, glucose plus fructose के बीच में ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, जिसकी वजह से ये फ्री नहीं रहता, नॉन रिड्यूसिंग में चला जाता है। बाकी आपका लैक्टोज हो गया, माल्टोज, फ्रक्टोज, सब में आपका हाइड्रोक्सिल ग्रुप यानी OH ग्रुप फ्री रहता है, जिसकी वजह से ये म्यूटा रोटेशन इजीली शो कर पाते हैं। सो OH के ग्रुप के वजह से म्यूटा रोटेशन यहाँ शो होता है। तो विदाउट द हाइड्रोक्सिल ग्रुप आपका रिंग ओपन नहीं होगा एंड क्लोज भी नहीं होगा, देयरफॉर वो लोग म्यूटा रोटेशन में नहीं जाते, यानी ध्रुवण घूर्णन में नहीं जा सकते। तो non reducing sugar can not go under mutarotation. तो ये नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स के जितने भी एग्जाम्पल होते हैं म्यूटा रोटेशन में नहीं जा पाते हैं। तो आपका डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। बाकी ये दोनों क्या है, रिड्यूसिंग शुगर्स, या दीज आर रिड्यूसिंग शुगर। और पहला ही चैप्टर खोलिएगा तो पहला दूसरा पेज इसी के ऊपर है, रिड्यूसिंग और नॉन रिड्यूसिंग एनसीईआरटी पे। तो एनसीईआरटी को क्लास के बाद जरूर एक बार रेफर कीजिए अगर अपनी तैयारी को और बेहतर करना है तो। जाके मैंने चैप्टर्स बता दिया, पेज भी बता दिया कि पहला दूसरा पेज पे बायोमोलिक्यूल्स का यही आपको डिस्कस किया गया, और आपके एग्जाम्स में भी ये आ सकता है, बिहार में आया, झारखंड यूपी वाले paramedical पॉलिटेक्निक में भी आ सकता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसका क्या नाम होगा, मिथाइलामाइन। सो कौन सा अभिकर्मक एसिटामाइड के साथ C H three N H two का उत्पाद करेगा? तो P C L five, N O H N B R, soda lime, soda lime और गर्म concentrated and hot H two S O four. So जब भी बात आती है एसिटामाइड को कन्वर्ट करने की मिथाइल अमाइन की, तो ये एक नेम रिएक्शन है, ऑर्गेनिक chemistry का पार्ट है नेम रिएक्शन, और ये बहुत बार पूछा जाता है ये नेम रिएक्शंस। तो इसका नाम क्या है आपका? तो बहुत बढ़िया नाम है, हॉफमैन ब्रोमोअमाइड, ठीक है, ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन, डिग्रेडेशन रिएक्शन, ठीक है, ये इस रिएक्शन का नाम है। सो, इस रिएक्शन में क्या होता है आपका एसिटामाइड, एसिटामाइड, एसिटामाइड का क्या फॉर्मूला होगा? तो आपका C H three C O N H twice, आपका एसिटामाइड को कन्वर्ट करना रहता है C H three N H two में, यानी मिथाइलामाइन में। तो जब भी ऐसी बात आएगी कन्वर्जन की तो आपको ये यूज करना होगा। तो इसमें हम लोग क्या डालते हैं, तो बी आर टू, ठीक है, प्लस एन ओ एच, ये दोनों हम लोग डालते हैं तब जाके ये कन्वर्ट होता है। तो ये क्या बनता है आपका, methylamine plus two K B R plus N A two C O three plus two H two O. Balance कर लीजिए, इधर भी फोर एन ए लगा दीजिए, देख लीजिए रिएक्शन बैलेंस है कि नहीं। यस, रिएक्शन इज बैलेंस। तो आपका ये प्रोडक्ट निकालने के लिए हमको बी आर और एन ए ओ एच का जरूरी है। तो जब भी, भी हॉफमैन ब्रोमोअमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन का बात आएगा तो आपको ये वाला चीज यूज करना है रिएजेंट, ठीक है, N A O H B R two. तो नेम रिएक्शंस के लिए, नेम रिएक्शन यानी ये स्पेशल रिएक्शंस है और इस टाइप का ये एग्जाम्स के लिए वी वी आई है, तो इसको अच्छे से कर लीजिएगा। Hofmann bromoamide degradation reaction, organic chemistry class twelfth, ठीक है, ऑर्गेनिक chemistry क्लास ट्वेल्थ का है, तो इसको अच्छे से कर लीजिएगा। ऑर्गेनिक chemistry से हर साल एक प्रश्न रहता ही रहता है, ठीक है, तो इसको कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सो आज ये क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपसे पूछ रहा है which one is a corrosive sublimate. तो आपको बताना है कि कोरोजिव सब्लिमेट किसे कहते हैं, S N C L two, S G two C L two, H G C L two या S N C L four, ठीक है। ये वन लाइनर क्वेश्चन है, वन लाइनर क्वेश्चन है। तो इसमें पूछ रहा है कि कोरोजिव सब्लिमेट किसे कहते हैं, तो करेक्ट ऑप्शन आपका होगा सी, S G C L two को हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो ये सब्लिमेट का मतलब क्या होता है कि on heating, on heating has corrosive action. तो ऑन हीटिंग, हीटिंग करने पर इसको कोरोजिव एक्शन शो करे तो इसको हम लोग बोलते हैं सब्लिमेट, ठीक है। तो ये कोरोजिव सब्लिमेट का एक एग्जाम्पल हो गया। तो ये एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन है, कोरोजिव सब्लिमेट, सब्लिमेट। तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, ये इक्विलिब्रियम का सवाल है, चैप्टर नंबर सेवन क्लास इलेवेंथ का, एनसीईआरटी का। तो इसमें पूछ रहा है कि अभिक्रिया आपको दे रखी है two A gas plus B gas जो साम्य अवस्था पर है आपका, यानी जो ये साइन है वो साम्य अवस्था का इक्विलिब्रियम का साइन है, ठीक है। तो इक्विलिब्रियम का साइन है और थ्री सी गैस और डी यानी रिएक्टेंट प्रोडक्ट आपको दे रखा है, बीच में आपका इक्विलिब्रियम का साइन है, टू ए और बी आपका रिएक्टेंट है और इनका कॉन्सेंट्रेशन वन एम है, ठीक है, वन मोलैरिटी है एट इक्विलिब्रियम, ठीक है। तो एट इक्विलिब्रियम आपका डी का कितना है, जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। तो जीरो पॉइंट टू फाइव डी का आपका दे रखा है एट इक्विलिब्रियम। तो आपको यहाँ से निकालना है कि आपका के इक्विवेलेंट क्या होगा। तो के इक्विवेलेंट निकालने के लिए हम लोगों को रिएक्शन लिखनी होगी। तो एक रिएक्शन आइए नीचे लिख लेते हैं रिएक्टेंट प्रोडक्ट का, यानी टू ए और इधर आपका साम यानी इक्विलिब्रियम का साइन है, यानी किस चैप्टर का है, chapter number 7 class 11th NCERT equilibrium. Equilibrium पे न्यूमेरिकल्स आते हैं, ठीक है, very important chapter, VVI chapter. So आपको यहाँ रिएक्शंस क्या, फिर थ्री सी प्लस डी, तीनों क्या आपके गैसियस, गैसियस, गैसियस एवं गैसियस, ठीक है, तीनों आपका गैसियस, गैसियस, गैसियस पे। तो एट इनिशियल यानी जब रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुआ है तो मोलैरिटी क्या होगी आपकी, एम, यानी मोलैरिटी, मोलैरिटी तो ये हो जाएगी आपकी 1, ये भी हो जाएगी 1 और ये 0 0, ठीक है, क्योंकि यही दे रखा है प्रारंभ में एक एम है तो दोनों का एक एम एक एम रहेगा, तो एक एम एक एम भी लिख सकते हो, नहीं भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जब इक्विलिब्रियम पे हो जाएगा, एट इक्विलिब्रियम, एट इक्विलिब्रियम, सो क्या होगा कि आपका एक महीने से घटेगा, ठीक है, और यहाँ पे हमको गिवन है कि 0.25 एम हो जाएगा इक्विलिब्रियम पे, ठीक है। तो यहाँ से जितना भी था, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन कम होगी ना, एक एम से इधर जाएगी ना, रिएक्टेंट जब प्रोडक्ट में बदलेगा तब आपकी कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएगी रिएक्टेंट्स की, तो एक में से आपको टू एक्स माइनस हो जाएगा। अब यहाँ पे एक्स क्या है, तो एक्स आपका यही है 0.25 एम, तो इसको माइनस कीजिए क्योंकि जो डी का है वही ए बी सी तीनों का वही रहेगा इक्विलिब्रियम पे concentration. So 1 minus two x यानी two into zero point two five, तो कितना आ रहा है आपका 0.5, ठीक है। तो एक में से 50 घटा दीजिए 0.5, तो पचास, आ, जीरो पॉइंट फाइव बचा। यहाँ भी सेम करना है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा आपका 1 माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव होगा सिर्फ, ठीक है, क्योंकि एक ही है, एक्स टू एक्स नहीं होगा, क्यों, क्योंकि 2 लिए हैं, क्योंकि मोलर कोफिशिएंट है, यहाँ पे एक है, तो आराम से ये 0.75 हो जाएगा, ठीक। अब आ जाइए इस क्वेश्चन पे, इधर साइड, तो इक्विलिब्रियम पे ये क्या हो जाएगा 3 है ना, तो ये आपका 3 इंटू जीरो पॉइंट टू फाइव, तो 0.75, और ये कितना हो जाएगा आपका 0.25 जैसा का तैसा, क्योंकि हम लोग को दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट इंटू किए हैं, इधर सब्ट्रैक्ट इसलिए किए क्योंकि इधर कम हो रहा था, इधर डायरेक्ट बढ़ रहा है, तो इसलिए इधर इंटू किए डायरेक्ट, इधर घटाए नहीं। तो रिएक्टेंट साइड और प्रोडक्ट साइड दोनों अलग चीज़ करना हम लोग को। तो आपको दिख रहा है यहाँ पे क्या आ गया, सबका वैल्यूज आपको आ रखी है, सबका वैल्यूज आ रखी है। अब मैं ऊपर यहाँ पे फाइनल के इक्विवेलेंट आपको लिख के दिखा रहा हूँ, ठीक है।
सो इस टाइप का रिएक्शंस आपको आ सकता है। बस ये बहुत इजी रिएक्शन है, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं था। सो आपको क्या करना है, अब बस रिएक्शंस लिखना है। तो रिएक्शंस लिखने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको इक्विलिब्रियम का नॉलेज होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या करना है, के इक्विवेलेंट लिखना है हमको, ठीक है। तो सबसे पहले ऊपर क्या लिखा था, प्रोडक्ट, ठीक है। तो प्रोडक्ट्स का लिख देना। तो प्रोडक्ट्स क्या आपका, प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन तो 0.75 यानी सी का, तो 0.75, और इसके ऊपर 3 पावर रहेगा क्योंकि कोफिशिएंट में 3 है, तो 3 हो गया। अब डी का लिखना है, तो डी का क्या हमको एस एज इट इज दे रखा है, कोई है इसके आगे कोफिशिएंट नहीं है तो जस्ट एज इट इज लिख दीजिए। अब प्रोडक्ट का तो हो गया, अब रिएक्टेंट का नीचे लिखाएगा तो ए का लिखना है, ठीक है, ए का, तो ए का आपका क्या है 0.5, तो 0.5 दे दीजिए, कॉन्सेंट्रेशन का साइन, आगे में मोलर कोफिशिएंट 2 है तो 2 लग जाएगा। अब बी का लिखते हैं, तो बी का क्या निकला था 0.75, तो 0.75 कॉन्सेंट्रेशन कुछ है आगे नहीं है तो एज इट इज। अब मिलाइए, ऐसा कहाँ मिल रहा है, तो ये आपको ऑप्शन नंबर बी में मिल रहा है, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका बी। तो ये इक्विलिब्रियम का सवाल था, के इक्विवेलेंट निकालने के लिए आपको प्रोडक्ट का ऊपर कॉन्सेंट्रेशन, रिएक्टेंट का नीचे लिखना पड़ता है, ठीक है। तो बस निकालिए एट इनिशियल पे, इनिशियल पे 1 1 रहेगा और 0 0 रहेगा प्रोडक्ट का, ये रिएक्टेंट है, ये प्रोडक्ट है, और एट इक्विलिब्रियम पे माइनस कर देना होगा आपको और इधर मल्टीप्लाई कर देना होगा, और डी का दे रखा था 0.25। तो बस इतना इजी न्यूमेरिकल था, इसमें कुछ करना था क्या, जस्ट आपको नॉलेज होना चाहिए, बेसिक नॉलेज भी होता आपको इक्विलिब्रियम का, और है भी तो आपको ये सॉल्व हो जाएगा। सो ये बहुत ईजी क्वेश्चन, बहुत ईजी न्यूमेरिकल्स था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, एक बार इक्विलिब्रियम जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं।
आइए तो क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, which one is involved in the structure of both many proteins and vulcanized rubber.
Which one is involve in the structure of both many proteins and vulcanised rubber. तो प्रोटीन्स और वल्कनाइज्ड रबर, तो वल्कनाइज्ड रबर से आपको क्या याद आ जाता है कि सल्फर, जहाँ भी वल्कनाइज्ड रबर या वल्कनाइजेशन का बात होगा वहाँ पे हम लोग सल्फर का बात करेंगे।
Vulcanized rubber.
और ये किस चैप्टर से है, आपका पॉलीमर्स चैप्टर से। पॉलीमर्स चैप्टर यानी क्लास ट्वेल्थ का लास्ट चैप्टर है आपका polymer, second last polymers and biomolecules. ये दोनों जो चैप्टर्स हैं ना बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ से आपका प्रश्न हर बार बनता है एक एक। सो ये एक से दो प्रश्न यहाँ से हमेशा बनते हैं, तो आपको पॉलीमर और बायोमोलिक्यूल्स अच्छे से करना है, ठीक है। आइए आगे डिस्कस करते हैं। बायोमोलिक्यूल्स से जरूर देखेगा तो इस चैप्टर को अच्छे से कर लीजिएगा, वीवीआई चैप्टर से ये दोनों। और आपने देखा भी कि दो क्वेश्चंस अभी तक हम लोग बायोमोलिक्यूल्स पे डिस्कस कर चुके हैं। सो आइए इसको भी डिस्कस करते हैं। सो यहाँ मैंने क्या कहा कि आपको सल्फर आपका वल्कनाइज्ड रबर में आ जाता है बात। सो कौन दोनों कई प्रोटीन और वल्कनाइज्ड रबर का संरचना में शामिल होता है, तो आइसोप्रीन संरचना यानी आइसोप्रीन संरचना, ठीक है, S S bond, sulphur sulphur bond, H बंध या मायो
मायोथिनिन का एक अंश। तो इसका करेक्ट आंसर आपका बी होगा, सल्फर सल्फर बॉन्ड। तो वल्कनाइजेशंस में हम लोग जानते हैं कि सल्फर बॉन्ड के आ जाने के वजह से रबड़, नॉर्मल रबड़ वल्कनाइज्ड, यानी वल्कनाइजेशन भी जिसको हम लोग बोलते हैं, वल्कनाइजेशन हो गया रबड़ का, ठीक है। सो आपका जहां भी ये बात आएगा आप हमेशा सल्फर को याद करना, वल्कनाइजेशन जहां भी शब्द आया सीधे आप सल्फर की तरफ जाना, ठीक है, सल्फर सल्फर बॉन्ड्स के बीच में। तो ये सल्फर सल्फर बॉन्ड बन जाता है जिसके वजह से रबड़ में इलास्टिसिटी और बढ़ जाती है, वल्कनाइज्ड हो जाता है, स्ट्रांग हो जाता है आपका रबड़ और, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। और बायोमोलिक्यूल्स और पॉलीमर्स मैं कह रहा हूँ कि आपके लिए यूपी, बिहार, झारखंड तीनों स्टेट के लिए paramedical और पॉलिटेक्निक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस दोनों चैप्टर्स को, क्लास ट्वेल्थ का आखिरी चैप्टर्स को अच्छे से कर लीजिएगा। यहाँ से वन लाइनर प्रश्न और इस टाइप के प्रश्न आपको ज़रूर दिखेंगे आपके एग्जामिनेशंस में। और ये बिहार का था, आगे मैं यूपी झारखंड के लिए भी स्पेसिफिक लाऊंगा, ठीक है, हर जगह का मैं करवाऊंगा, लेकिन आपको हर स्टेट का करना है, चाहे वो यूपी हो, बिहार हो, झारखंड हो, क्योंकि सारे का आधार क्या है, एनसीईआरटी। तो practice makes the man perfect, so आपका तैयारी और मजबूत हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि cotton contain cellulose in this percentage, ठीक है। ये ऐसा प्रश्न bihar paramedical में भी आता है, ये paramedical डेंटल डिस्कस कर रहे हैं और ये रिपीटेड प्रश्न है। सो कॉटन का अंश सेल्यूलोज में कितना होता है, ठीक है। सो आइए पूरा देख लेते हैं। कॉटन, कॉटन में आपका 90 से 95% होता है सेल्यूलोज, ठीक है। बाकी का भी डिस्कस कर लेते हैं। 7 से 8% आपका रहता है protoplasm, living content of the cell. क्या बोलते हैं हम लोग प्रोटोप्लाज्म को? Living content of the cell. फिर उसके बाद आ जाता है पैक्टिन्स। तो पैक्टिन्स का आपका zero point zero point five five percent pectins होते हैं, जीरो पॉइंट फाइव परसेंट वैक्सेस भी होते हैं आपके, ठीक है। और बचा आपका फैटी सब्सटेंस और mineral salts, fatty substance and mineral salts. ये था आपका पूरा कंटेंट। तो सेल्यूलोज सबसे ज़्यादा मात्रा में होता है नेचुरल फाइबर, यानी D is your correct option. So ये डेटा को अच्छे से आप लोग याद कर लीजिएगा। सेल्यूलोज सबसे ज़्यादा मात्रा में, फिर प्रोटोप्लाज्म, फिर pectins, waxes, fatty substance, mineral salts, these are all the content of a cotton. Cotton का ये सारा कंटेंट है, ठीक है। सो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। आइए नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी question number eight. Question number eight आपसे क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन नंबर एट आपसे पूछ रहा है कि if the pH of a saturated solution of BaOH twice यानी बेरियम हाइड्रोक्साइड इज ट्वेल्व, ठीक है, पीएच दे रखा है आपको, ट्वेल्व। तो के एस पी क्या होगा आपका, यानी सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट क्या होगा आपका, ठीक है, दिस सॉल्ट का। सो, आपको यदि B A, A, B A O H twice का आपको दे रखा है सैचुरेटेड सॉल्यूशन का विलयन का पी एच बारह, तो इसका लवण का के एस पी क्या होगा, सॉल्ट का पूछ रहा है, ठीक है। तो ये क्या है आपका बेस है, क्या है ये बेस है। तो हमको कैसे क्या करना होगा, सबसे पहले हम लोग को पता है कॉन्सेप्ट ये कहाँ का है, इक्विलिब्रियम का है, class, class eleven chapter number seven, यहाँ से न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं बहुत। So P H plus P O H बराबर कितना होता है चौदह, ये हमें पता है, हम पढ़ रखे हैं। सो पी ओ एच निकालना है ना, क्योंकि एक हाइड्रोक्साइड है, तो क्या करना होगा हमको, चौदह माइनस इसका पी एच को माइनस करना होगा, तो कितना आया आपका चौदह माइनस दो, तो दो, क्यों, क्योंकि आपका पी एच कितना दे रखा है बारह, ठीक है, तो दो आपका पी ओ एच निकल गया। अब पी ओ एच दिया हुआ है हमको, पी ओ एच, तो दस का पावर में चला जाएगा पी ओ एच, ठीक है, क्योंकि हम इसका क्या कर रहे हैं, लॉग निकाल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, पी ओ एच का हम लोग माइनस लॉग ओ एच माइनस का निकाल रहे हैं, ठीक है। तो इसको इक्वेशन नंबर वन बनाने के लिए क्या करना होगा, टेन का पावर माइनस टू करना होगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पे हम लोग टू निकाल रखे हैं, ठीक। तो ये आपका इक्वेशन वन चला गया। अब हमको यहाँ पे इक्वेशन दे रखा है, अब यहाँ पे सेकंड स्टेप में आ जाइए, बेरियम हाइड्रोक्साइड, तो ये टूटेगा तो क्या बनेगा, B A two plus plus two O H minus, यही रिलीज करेगा। तो एट इक्विलिब्रियम यानी शाम पर इक्विलिब्रियम आपका B A two plus X मान लिए, तो ओ एच माइनस टू क्या होगा, टू एक्स देगा, क्योंकि दो है इसमें, ठीक। तो सिंस आपका टू एक्स बराबर क्या आपका निकला, टेन का पावर माइनस टू, यहाँ से, ठीक है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट से, इक्वेशन नंबर फर्स्ट से ये वाला चीज़ लिए, ठीक है, यहाँ वाला इक्वेशन से। सो इसमें क्या हुआ आपका, देयरफॉर एक्स निकला आपका कितना, टेन का power minus two divide two, zero point five into ten का पावर माइनस टू, ये आपका निकल गया, ठीक। तो आपका एक्स क्या निकला, एक्स आपका निकला, कलर चेंज कर दे रहा हूँ, एक्स आपका निकला जीरो पॉइंट फाइव इंटू टेन का पावर माइनस टू। अब इसका के एस पी निकालना है, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट, तो सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट यानी concentration of B A two plus का इंटू ओ एच माइनस का कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। तो ये ट्वाइस हो जाएगा क्योंकि टू रिलीज हो रहा है, तो वो क्या हो जाएगा आपका जीरो पॉइंट फाइव इंटू टेन का पावर माइनस टू, ठीक है। फिर उसके बाद टेन का पावर माइनस टू रहेगा ये, इस पर ट्वाइस चढ़ा दीजिए, तो आपका ओवरऑल क्या आया आपका zero point five into ten का पावर सिक्स, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, फाइव इंटू टेन का पावर माइनस सेवन। तो ये आपका आंसर आ गया, यानी ऑप्शन नंबर बी। सो इस तरह से आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करना है। क्लास के बाद एक बार फिर से नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से रिपीट करके देख लीजिएगा वीडियो को, ठीक है। तो आपको बस यहाँ P A, P H, P O H का यानी पी एच के ऊपर सवाल था और आपको यहाँ पे पहला इक्वेशन निकालना है, ठीक है। क्योंकि हम लोग क्या जानते हैं, आपका P O H equal to minus log O H minus, तो बस वही पुट कर देना है। तो पी ओ एच का क्या हो जाएगा आपका, टेन का ऊपर चला जाएगा, बस यही करना था। तो ये चीज़ समझ में आ जाएगी, सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number nine. Question number nine आपसे क्या पूछ रहा है माय डियर स्टूडेंट्स, इसमें पूछा जा रहा है कि एसिटोफिनोन क्या है। सो एसिटोफिनोन इज एक अल्म है, एक कीटोन है, एक ईथर है या है अमाइड। तो आपको बताना है एसिड है, कीटोन है या ईथर है या अमाइड। तो एसिटोफिनोन है क्या? तो ये ऑर्गेनिक का केमिस्ट्री का प्रश्न है, कार्बनिक रसायन का। तो आपको बताना है एसिटोफिनोन है क्या। सो एसिटोफिनोन का मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ करता हूं, उसके बाद शायद आपको आंसर खुद आ जाए, ठीक है। अब आपको बताना है कि ये है क्या। जी हाँ, अब आपको क्लियर क्लियर दिख रहा है कि ये एक कीटोन है। क्या है? ये एक कीटोन है। तो इसमें कीटोनिक ग्रुप है, तो ये क्या हो गया, एसिटोफिनोन एक कीटोन है। अब आपका मैं एक वर्क दे रहा हूं, आपको ये कमेंट में करना है। कमेंट्स में आपको बताना है कि इसका I U P A C naming क्या होगा। यानी एसिटोफिनोन तो ये कॉमन नेम हो गया, इसको अगर हम नेमिंग करेंगे तो इसको क्या नाम देंगे एसिटोफिनोन को, तो ये आपको बताना है, ठीक है। तो ये आपका वर्क है, आपको कमेंट्स करके बताना है। कमेंट्स में मैं सबका चेक करूँगा, तो आपको क्लास के बाद यानी वीडियो देखने के बाद कमेंट्स में आपको देने हैं कि क्या है। और कमेंट्स में आप लोग ये भी ज़रूर दीजिएगा कि आपको क्लास अच्छी लगी कि नहीं लगी। और टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हूँ। वहाँ पे आपको क्लासेस के इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स, नोट्स और स्केड्यूल्स और साथ ही साथ क्विजेस कराए जाते हैं फिर बिहार, यूपी और झारखंड paramedical और पॉलिटेक्निक के लिए। सो आपको इस चैनल पे इसी तरह से तैयारी कराई जाती है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर टेन की ओर बढ़ते हैं। आइए तो नेक्स्ट क्वेश्चन यानी आखिरी प्रश्न देख लेते हैं। आखिरी प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है, what is obtained by Dow's method. ठीक है, डाउन की विधि से किसे प्राप्त किया जाता है, ठीक है, तो आपको बताना है।
सो आपके ऑप्शंस हैं N A, A L, C U और ए जी। तो आपको बताना है डाउज मेथड से क्या प्राप्त होता है। जल्दी जल्दी कमेंट्स कीजिए अपने आंसर्स। डाउज के मेथड से आपको क्या प्राप्त होता है तो ये आपको बताना है। मैं सभी के आंसर चेक कर रहा हूँ कमेंट्स में, तो जल्दी बताइए डाउज का प्रेशर से आपको क्या मिलता है। सो करेक्ट ऑप्शंस आपका होगा, जल्दी बताइए। यस, आपका एन ए, तो एन ए आपका करेक्ट आंसर होगा, यानी सोडियम आपको मिलता है। ये ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक का प्रश्न है, ठीक है, ऑर्गेनिक chemistry का प्रश्न है। तो ऑर्गेनिक chemistry से आप देख सकते हो कि कितने प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ऑर्गेनिक chemistry को अच्छे से कर लीजिएगा, जो भी क्वेश्चंस में डाउट हो एक बार रिपीट करके वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, फिर से खासकर न्यूमेरिकल्स, न्यूमेरिकल्स भी पूछे जाते हैं आपके एग्जामिनेशंस में। और इसी तरह के video lectures, classes, live test, mock test सभी को पाने के लिए टेलीग्राम के लिए आप PPI Tutorial को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। सो
टेलीग्राम चैनल ज्वाइन ना करना भूलिएगा। क्लास अच्छी लगी होगी तो ज़रूर कमेंट करके बताइए, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें इसी तरह के लेक्चर्स पाने के लिए। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए। Keep studying and bye bye.